नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि केरल के अंदर दो IAS ऑफिसर्स को सस्पेंड कर दिया गया है। अब ऐसा क्यों किया गया है इसको हम अच्छे से जानेंगे कि क्या रीज़न था। साथ ही साथ हम जानेंगे कि ये मुद्दा जब निकल कर आया कि भाई सस्पेंड किया गया तो सिविल सेवक यानी कि जो Civil Servants हैं उनके नियम क्या है, किन नियम को उनका पालन करना चाहिए, उनके अंदर क्या-क्या कमियां हैं, कैसे उनको सुधारा जाएगा। तो ये सारी चीज़ें जो है हम इस वीडियो में बहुत अच्छे से डिस्कस करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आप लोगों को पीडीएफ के बारे में बता देता हूँ। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम चैनल का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो एक चैनल पर पहुंचेंगे, वहां पर आपको इस वीडियो की पीडीएफ भी मिल जाएगी तब ताकि आप आसानी से पढ़ सकें। क्योंकि कुछ रूल्स जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट्स हैं, पूछ भी लिए जाते हैं कि कब बनाए गए थे, कौन सा इसमें अंदर महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि ऑब्वियसली आप एग्जाम देने जा रहे हैं Civil Servants के या फिर UPSC के जब एग्जाम देने जाते हैं तो कुछ एक चीज़ें ऐसी पूछ ली जाती हैं वहाँ पर, तो उन चीज़ों के लिए आपको पीडीएफ के तौर पर ये सब चीज़ें उपलब्ध भी कराई जा रही हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, हाल ही के अंदर केरल के अंदर क्या हुआ, जो दो IAS ऑफिसर्स हैं के गोपाल कृष्णन और एन प्रसानाथ, तो इन दोनों IAS ऑफिसर्स को सस्पेंड कर दिया गया। सस्पेंड किस बेस पे किया गया, कौन से रूल्स को उन्होंने वायलेशन कर दिया था, तो वो था यहाँ पर All India Service Rule 1968 के तहत जो है इनको सस्पेंड किया गया है। अब हम इसको जानेंगे कि All India Service Rules ये क्या है, इसके अंदर क्या-क्या कमियां हैं, क्यों इतना इनके अंदर सुधार की ज़रूरत है, या फिर IAS ऑफिसर्स या जो Civil Servants हैं वो देश में कितनी प्रगति के अंदर कितना रोल निभाते हैं, इन तमाम चीज़ों को हम डिस्कस करने वाले हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम जानते हैं कि इन्होंने ऐसा क्यों किया, यानी केरल के अंदर इन दो IAS ऑफिसर्स को सस्पेंड क्यों किया गया। तो पहला जो केस निकल कर आया कि एक जो IAS ऑफिसर है उन्होंने अपने एक जो सीनियर अधिकारी हैं उनके खिलाफ सोशल मीडिया के ऊपर, ये देखिए कि काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये सारा सोशल मीडिया के कारण ही सारा ये मामला बिगड़ कर आया और यही इसकी कमजोरी है All India Service Rule की, क्योंकि इसके अंदर सोशल मीडिया से रिलेटेड अभी भी कुछ नियम सही से बनाए नहीं गए हैं या फिर वो स्पष्ट रूप से बताए नहीं गए हैं, हम जानेंगे उनको। तो सोशल मीडिया पर क्या किया, एक IAS ऑफिसर ने अपने सीनियर IAS ऑफिसर का एक अपमानजनक टिप्पणी, यानी उनका क्रिटिसिज्म, अपमानजनक एक डिफेमेटरी उन्होंने कमेंट कर दिया। दूसरे IAS ऑफिसर ने क्या किया, धर्म आधारित व्हाट्सएप ग्रुप बना डाले। अब यहाँ पे देखेंगे ना, मल्लू हिंदू व्हाट्सएप ग्रुप, ये मल्लू हिंदू व्हाट्सएप ग्रुप बनाया गया, एक मल्लू मुस्लिम व्हाट्सएप ग्रुप भी बनाया गया, तो दो ग्रुप बनाए गए। जब यहाँ पर दो ग्रुप बनाए गए तो जो IAS ऑफिसर हैं के, के गोपाल कृष्ण, जब इन्होंने कहा कि भाई किसी ने मेरा फ़ोन हैक कर लिया था, फ़ोन हैक करके किसी ने दो ये ग्रुप बना दिए और अलग-अलग ऑफिसर्स को वहाँ पर जोड़ दिया गया उन ग्रुप्स के अंदर, तो ये इन्होंने ऐसी शिकायत वहाँ पर डाली। लेकिन जब इनके उस फ़ोन को खंगाला गया तो पता चला कि उनके फ़ोन के साथ कोई भी टेम्परिंग नहीं हुई थी, किसी ने कोई छेड़छाड़ नहीं किया, किया था।
इवन इन्होंने खुद उस फ़ोन को काफ़ी बार फॉर्मेट किया ताकि भाई आने ताकि वहाँ पे जो अथॉरिटीज़ हैं जो उनको चेक कर रही हैं फ़ोन को, वो उनको पता ही ना चले। खैर ये सब चीज़ें सामने आई, यहाँ पर इस चीज़ को लेकर वहाँ पर उनको सस्पेंड भी किया गया। क्लियर हुआ? तो ये तो हो गया आपके सामने मामला। अब जान लेते हैं कि जो ऑल इंडिया सर्विस रूल है यानी अखिल भारतीय सेवा नियमावली है 1960, उसके अंदर क्या-क्या प्रावधान है, क्या-क्या किया गया है, वो क्या बताते हैं। तो इनकी जो डेफिनेशन है, ये अबाउट है, ये जो कहता है यह नियम आईएएस, आईपीएस और जो एक हमारे सामने होता है ना आईएफएस यानी इंडियन फॉरेस्ट सर्विस ऑफिसर्स, इनके निष्पक्षता, सत्यनिष्ठा, संवैधानिक मूल्यों के पालन को सुनिश्चित करने के उद्देश्य से नैतिक एवं पेशेवर मानकों यानी कि कुछ स्टैंडर्ड सेट किए गए हैं यहाँ पर, कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यू को ध्यान में रखते हुए यहाँ पर इनके लिए कुछ स्टैंडर्ड, प्रोफेशनल स्टैंडर्ड जो है, एथिकल और प्रोफेशनल स्टैंडर्ड जो है वो सेट किए गए हैं। ये हो गया। अब वो कौन से हैं, यानी कि वो स्टैंडर्ड जो है वो कौन कौन से हैं जो इन्होंने सेट किए हैं। तो एक स्टैंडर्ड हमारे सामने आता है नैतिक मानक यानी एथिकल स्टैंडर्ड। एथिकल स्टैंडर्ड बोले तो अधिकारियों को नैतिकता, सत्यनिष्ठा, ईमानदारी का पालन करना चाहिए। भाई उनको ध्यान रखना चाहिए, वो किसी के प्रति मतलब झुकाव ना हो उनका, उन्हें अपने काम में ईमानदार होना जरूरी, जरूरी है, सत्य होना, सच होना उनके काम में बहुत ज़्यादा जरूरी है। उनसे यह भी उपेक्षा की जाती है कि वो अपने कार्यों को व निर्णयों में राजनीतिक रूप से तटस्थ यानी न्यूट्रल, न्यूट्रल बने रहेंगे, जवाबदेह होंगे, वो पारदर्शी बने रहेंगे। मतलब कोई भी काम ये कर रहे हैं, ऐसा नहीं है कि वो किसी पार्टी के प्रति झुकाव है, हाँ भाई उस पार्टी के लिए तो अच्छे से काम कर देंगे लेकिन कोई अदर पार्टी का लोग आएगा, इंसान आएगा तो उनके लिए अच्छे से काम नहीं करेंगे। तो ये सब चीज़ें नहीं होनी चाहिए यहाँ पर। तटस्थ यहाँ पर यानी कि न्यूट्रल होना है उनको। ऑब्वियसली ये काम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कॉन्स्टिट्यूशन सबसे ज़्यादा यहाँ पर इंपॉर्टेंट दिया जाता है, कॉन्स्टिट्यूशन वैल्यू को यहाँ पर इंपॉर्टेंट दिया जा रहा है। तो वहां पर आपको किसी भी पार्टी, किसी भी धर्म, किसी भी जाति के प्रति यहाँ पर झुकाव नहीं होना चाहिए। फिर इसके अलावा जवाबदेह यानी ऑब्वियसली इनको रिस्पॉन्सिबल होना चाहिए कि आपने वो काम किया है तो आप जवाबदेह होंगे, भाई वो गलत किया तो क्यों किया, या फिर उस सब चीज़ के प्रति आप ही यानी किसी को रिस्पॉन्सिबल होना चाहिए, तो वो ये होंगे वहां पर। पारदर्शी यानी ट्रांसपेरेंट, ऐसा नहीं है कि आपने पीछे से ही सारी चीज़ें कर ली, सामने वाले को बताया ही नहीं, उनको पता ही नहीं चला ये सब चीज़ें कैसे हो गई। मतलब कोई भी इंक्वायरी हो रही है, सामने वाले किसी पार्टी को पता ही नहीं भाई ये इंक्वायरी कैसे हुई, किसने की, कि क्या-क्या तथ्य वहां पर निकाले गए। तो वहां पर ट्रांसपेरेंसी का होना बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो ये सब चीज़ें होनी चाहिए उनके काम में। तो ये हो गया आपके सामने एथिकल स्टैंडर्ड। फिर हमारे सामने आता है सुप्रीमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यू, जो बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए अधिकारियों को जो है संवैधानिक मूल्यों को बनाए रखना चाहिए। संवैधानिक मूल्य यानी कॉन्स्टिट्यूशनल, इनको कॉन्स्टिट्यूशनल ही सबसे ऊपर रखना है, जिसे देश की विधिक ढांचे के प्रति प्रतिबद्ध लोक सेवक के रूप में उनके कर्तव्य बने रहें। यानी कि officer must have must uphold constitutional value, यानी कॉन्स्टिट्यूशन को इनको ऊपर रखना है और अपनी ड्यूटी के अंदर यही लोगों को बताएंगे कि वो नेशन के जो देश का जो एक लीगल फ्रेमवर्क है उसके तहत ही वो काम कर रहे हैं। तो उनके लिए मतलब लोगों के अंदर भी तो ये भी मैसेज आएगा ना कि हाँ देखिए इनके लिए कॉन्स्टिट्यूशन बहुत ज़्यादा है, वो कॉन्स्टिट्यूशन से बाहर नहीं है। तो लोगों के प्रति एक ऐसी इमेज जाती है वहाँ पर कि हाँ IAS ऑफिसर है वो वहाँ पर एक कॉन्स्टिट्यूशन के दायरे में ही है, बाहर काम नहीं कर रहा, एक जो लीगल फ्रेमवर्क है उसके अंदर ही वो बंधा हुआ है। क्लियर। लोक मीडिया में भागीदारी, अब ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि अगर कोई ऑफिसर जो है वहाँ पर जो पब्लिक मीडिया का है जो भी भागीदारी का यूज़ करते हैं उसके अंदर जाते हैं, तो उनको उन प्लेटफॉर्म्स का उपयोग करते समय इन चीज़ों का ध्यान रखना है कि वो किसी भी सरकारी नीति का आलोचना ना करें, उनकी क्रिटिसिज्म ना करें। ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि कई बार क्या होते हैं कि आपने देखा होगा कुछ लोग तैयारी कर रहे होते हैं, तैयारी करते करते वो सरकार की आलोचना करते हैं, लेकिन उनको ये ध्यान रखना होता है कि आप उसी सिस्टम में जा रहे हैं, आप आलोचना नहीं कर सकते, आप उसके अंदर मतलब उनका क्रिटिसिज्म नहीं कर सकते हैं। एक आपसे क्वेश्चन जब पूछा जाता है तो उसके अंदर आपको केवल ये नहीं लिख के आना है कि हाँ ये सरकार इतनी बुरी है, इन्होंने इतना कर दिया, नहीं, वो वो सब चीज़ें आपको बहुत चीज़ें ध्यान रखनी होती हैं। विधिक और मीडिया संबंधी दृष्टिकोण यानी लीगल एंड मीडिया अपील क्या होती है। देखो अधिकारियों को सरकार की पूर्व स्वीकृति के बिना न्यायालय या मीडिया के माध्यम से आलोचना के अधीन आधिकारिक कार्यों का निवारण या बचाव करने की अनुमति नहीं है, इस चीज का ध्यान रखना होता है। सामान्य आचरण, देखिए यानी कि जनरल कंडक्ट क्लोज क्या होता है, अधिकारियों को किसी भी ऐसे व्यवहार से बचना चाहिए जो उनकी सेवा के लिए अनुचित माना जाता है। अब ये जो अनुचित शब्द है ना, इन्होंने बोला कि ऑफिसर्स को अपने आप को ऐसे चीज़ों से, ऐसे व्यवहार से बचाना चाहिए जो उनकी सर्विस के लिए अनुचित हो। अब ये अनुचित जो शब्द है वो डिफाइन नहीं किया गया, ये एक ड्रॉबैक समझेंगे इस रूल के अंदर जो बना हुआ है। इससे सुनिश्चित होता है कि अधिकारी शिष्टाचार और प्रोफेशनलिज्म का जो एक हाई स्टैंडर्ड है उनको बनाए रख रहे हैं। भाई आप वहां पर बहुत बड़े पद पे जाते हैं, आपके सामने बहुत सारे लोग आते हैं, तो वो एक इस उम्मीद में आते हैं कि यहाँ पर उनको न्याय मिलेगा, यहाँ पर जो ऑफिसर बैठा है उनके लिए अच्छे से काम करेगा, निष्पक्ष होकर काम करेगा। एक बहुत ज़्यादा उम्मीद के साथ वहाँ पर जब लोग आ रहे हैं, देखिए एक आप इसका नाम देखें ना, civil servant, civil servant, servant यानी नौकर, तो वहां पर वो एक नौकर के तरीके से ही अपने आप को समझे कि वो लोग जो आ रहे हैं वो उनकी सेवा के लिए ही है। ऐसा नहीं है कि उन लोगों से काम कराया जाए, उनके ऊपर शासन किया जाए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। तो इन चीज़ों का ध्यान रखना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है। अपने काम में प्रोफेशनलिज्म लाना, बातें बहुत अच्छे से करना, किसी से मिलना, तो ये उम्मीदें की जाती है। एक IAS IPS officer से जब आप मिलते हैं तो उनसे ये उम्मीदें होती है कि यार इतना पढ़ा लिखा इंसान है, इतने बड़े पद पर बैठा है, तो उससे हम इतनी उम्मीदें तो करते हैं कि जो उनका शिष्टाचार है, उनका जो बात करने का एक प्रोफेशनल जो वे है वो बहुत एक हाई लेवल पे होगा। तो ये उम्मीदें की जाती हैं उनसे।
फिर इसमें मुद्दे क्या हैं? ऑल इंडिया सर्विस रूल के अंदर 1968 के अंदर क्या क्या मुद्दे हैं, जो इश्यूज हैं, वो हम हाईलाइट करते हैं, यहाँ पर बताते हैं। देखिए, स्पष्ट सोशल मीडिया दिशा निर्देश का अभाव, यानी कि जो सोशल मीडिया का यूज़ है, आप देख रहे होंगे आजकल बहुत सारे हम इंस्टाग्राम के ऊपर, रील्स के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर बहुत सारी चीज़ें हम देखते हैं कि जहाँ IAS ऑफिसर होते हैं, आईपीएस ऑफिसर होते हैं, अपने आप को पब्लिक के अंदर ऐसे प्रेजेंट करते हैं जैसे सिंघम, आपने मूवी देखी है, सिंघम के तौर पे भैया हम ही हैं सब कुछ, हम ही हैं करते धरते वाले। तो वो वहाँ पर किसी भी व्यक्ति को उन्होंने पकड़ा है तो उसका बे मतलब बिना सोचे समझे लोगों के सामने उसका चेहरा ले आएंगे, उनके बारे में वहाँ पर बता देंगे। तो ये नहीं सोचेंगे कि उस इंसान की अगर वो कोई उन्होंने किसी दुकान को पकड़ा, उनके उन्होंने कुछ गलत काम करा, मतलब कि गलत इन द सेंस कि कोई छोटा मोटा उन्होंने अपना सामान बाहर रख दिया है, उनको फिर ऐसे डांट लगाएंगे, ऐसे ताड़ेंगे उनको वहाँ जाकर, फिर उनकी दुकान वहाँ दिखा देंगे, उस इंसान का चेहरा वहाँ दिखा देंगे। तो ये नहीं सोचेंगे कि उस इंसान की दुकानदारी पे कितना ज़्यादा असर पड़ता है। ऐसे मैंने बहुत सारे उदाहरण देखे भी हैं सोशल मीडिया के ऊपर, अब मैं किसका नाम लूँ, ऐसा तो लेना नहीं चाहिए। तो यूट्यूब के ऊपर अपनी वीडियो बनाने के चक्कर में, या फिर मैंने ऐसे लोग बहुत देखे हैं जो इंस्टाग्राम पे अपने आप को फेमस करने के लिए एक अनशन जो है वो रील बना रहे हैं इंस्टाग्राम के ऊपर और यूट्यूब के ऊपर शॉर्ट्स बना रहे हैं। तो ये सब चीज़ें जो है वो बहुत ज़्यादा हानिकारक हैं। लोगों के अंदर एक जो इमेज होती है IAS ऑफिसर की, उसको सोचना चाहिए कि यार वो लोगों के अंदर क्या जाएगी, लोग क्या सोचेंगे वहाँ पर। तो ये एक स्पष्ट रूल यहाँ पर नहीं है, गाइडलाइंस यहाँ नहीं है कि वो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का जो अधिकारियों के संचार और आचरण को स्पष्ट रूप से संबोधित नहीं करते हैं कि उनको कैसे यूज़ करना है, उसके अंदर कहाँ उनकी गाइडलाइन, मतलब कि कहाँ उनकी एक बाउंड्री वहाँ पर सेट की जाए कि हाँ यहाँ पर आप यहाँ पर आके रुक जाइए, इससे आगे आप ना जाइए, तो वो स्पष्ट नहीं है, डिफाइन नहीं की गई है। तो ये एक बड़ा मुद्दा यहाँ पर निकल कर आता है। फिर मैंने बोला ना एक अनुचित आचरण संबंधी खंड, जैसे सेवा के सदस्यों के लिए अनुचित आचरण, ये जो अनुचित आचरण है ना, ये जो वर्ड है, ये काफ़ी ज़्यादा एक ऐसा समझो, इसको परिभाषित नहीं किया गया, इसको डिफाइन नहीं किया गया अच्छे से, स्पष्ट नहीं है ये, जिसके कारण क्या होता है कभी-कभी इसका मिसयूज भी हो जाता है। तो इसको एक बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि इसको देखिए ये आपके सामने मुद्दे आ रहे हैं, जैसे कि मैंने आपको बोला कि सोशल मीडिया, तो हम हम पूछें कि कैसे सुधारा जाए, ऑब्वियसली गाइडलाइंस को लाकर। अब इसे पूछा जाए कि अनुचित अन, अनुचित आचरण खंड संबंधी जैसे हो गया, तो ये स्पष्ट नहीं है, तो कैसे सुधारा जाए भाई, स्पष्ट करके। यहाँ पर ऑब्वियसली कैसे स्पष्ट करेंगे भाई, पिछले इतने टाइम से अनुचित आचरण आपने देखा ही होगा, ऑब्वियसली इतने साल हो गए हमें देश को आज़ाद हुए, IAS ऑफिसर तो अब के नहीं है, बहुत टाइम से हैं, तो उनके जो रूल उन्होंने देखा होगा कि हाँ ये अनुचित आचरण है, ये गलत काम कर रहे हैं, ऐसे नहीं करना चाहिए, तो वो एक इनके पास एक लिस्ट होगी ना, उस लिस्ट के तहत जो है वो ये बनाए कि हाँ ये वाली चीज़ जो है वो इस दायरे के अंदर आएगी, आप इससे बाहर नहीं जाएंगे, ये अनुचित काम माना जाएगा, अनुचित आचरण माना जाएगा। तो अपने पास से वो चीज़ें सीख सकते हैं। तो ये आपके सामने इसका एक तरीके से समझो, आप, मैं आपको आंसर भी देता जा रहा हूँ। प्रवर्तन में शक्ति संतुलन यानी कि पावर इम्बैलेंस इन इन्फोर्समेंट। देखिए, जो नियम को बनाने वाले होते हैं, लागू करने वाले होते हैं, वो कौन होते हैं? प्राय जो होते हैं वरिष्ठ अधिकारी या सरकारी अधिकारी के हाथों में ही होते हैं। अब जो जूनियर अधिकारी होता है ना, वो इन वरिष्ठ अधिकारियों के एक तरीके से बहुत संवेदनशील होता है। उनका वरिष्ठ अधिकारियों द्वारा इन जूनियर अधिकारियों का एक वहाँ पर शोषण करना या फिर उनके लिए एक तरीके से उनको दबाने वाली बात वहाँ पर जाती आ जाती है, जिससे क्या होता है कि पक्षपात, मनमानी कार्रवाई के खिलाफ सुरक्षा की आवश्यकता होती है कि कई बार किसी सीनियर ऑफिसर ने अपने चहीते के लिए वो रूल जो है उनके लिए यूज़ कर लिया, तो ये सब चीज़ें यहाँ पर देखने की ज़रूरत है। तो ये पावर इम्बैलेंस को मेंटेन करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है यहाँ पर। लोकतंत्र में यानी जो डेमोक्रेसी है उसके अंदर सिविल सर्वेंट की क्या भूमिका है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ आती है कि भाई सिविल सर्वेंट क्यों इंपॉर्टेंट आ जाते हैं। देखिए, हम पावर के लिए तो देखते हैं, अरे पावर आ जाएगी, लोग हमारे सामने हाथ जोड़ेंगे, अगर हम IAS ऑफिसर बन गए, आईपीएस ऑफिसर बन गए, ऐसी धौंस बन जाएगी, तो वो अपने आप को एक राजा समझने वाली काफ़ी सारे मैं देखता हूँ टीचर्स, तो IAS ऑफिसर को ऐसे दिखाते हैं, आईपीएस ऑफिसर को ऐसे दिखाते हैं कि ये तो राजा है। अरे भैया वो राजा नहीं है, वो नौकर है। इस चीज़ को समझने की ज़रूरत है। और बच्चे जब पढ़ रहे होते हैं उनके मन में ये बिठाया जाए कि वो सिविल सर्वेंट है, यानी कि लोगों की सेवा करने के लिए आ रहा है, ना कि लोगों से सेवा लेने वो आ रहा है। तो इस चीज़ का समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ पर वो क्या इंपॉर्टेंस रखता है डेमोक्रेसी के अंदर सिविल सर्वेंट, नीति निर्माण यानी पॉलिसी फॉर्मुलेशन के लिए। देखिए, सिविल सेवक जो है वो उसके पास टेक्निकल एक्सपर्टीज होती है, प्रैक्टिकल इंसाइट होता है उसके पास, यानी प्रैक्टिकल नॉलेज होती है उसके पास, जो सार्वजनिक नीति में निर्माण में उसको इंप्लीमेंट करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलती है। सिविल सर्वेंट जो वो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। फिर यहाँ पर इंप्लीमेंटेशन ऑफ पॉलिसी, देखिए विधायिका का काम होता है कानून बनाना, लेकिन जो कानून बना दिया, अब देखिए कानून तो बना दिया विधायिका ने, लेकिन इस कानून को लागू भी तो करवाना है ना। अरे आपने बना के रख दिया, कागज में पड़ा, लागू हुआ ही नहीं। अब ये लागू बनाने का काम कौन करेगा? काम कौन करता है? ये करता है सिविल सर्वेंट। वो डेली रोजमर्रा की लाइफ में कैसे ये कानून लागू होगा, कैसे इसका यूज किया जाएगा, तो ये सब चीजें जो है वो सिविल सर्वेंट देखता है। एक यहाँ पर आता है डेलीगेटेड लेजिस्लेशन, यह कि देखिए सिविल सेवकों को प्राय प्रत्यायोजित विधान यानी कि कुछ चुने हुए लोगों के साथ विस्तृत नियम और विनियमन बनाने का काम सौंपा जाता है कि विधानसभा के कुछ लोग आते हैं, फिर सिविल जो सिविल सर्वेंट होते हैं उनके साथ बैठते हैं, फिर उनके साथ मिलकर उनको ऐसी पावर्स दी जाती है कि आप जो है कुछ नियम, कुछ कानून बनाइए, उनको कानून बनाने का भी काम वहां पे सौंपा जाता है। देखिए विधानमंडल जो है वो रूपरेखा तैयार करता है, जैसे मैंने कहा उन, उनका काम क्या होता है, फ्रेमवर्क तैयार करना, ये हमने ये सब चीजें कर, लेकिन आगे उस चीज के ऊपर कैसे काम करना है वो सिविल सर्वेंट करता है कि डेली लाइफ में, रोजमर्रा की लाइफ में उन रूल्स को कैसे सरकारी तंत्र के अंदर यूज किया जाएगा, उसको डिफाइन कैसे करते हैं, ये सारा काम जो होता है वो IAS ऑफिसर, IPS ऑफिसर इनका होता है।
फिर प्रशासनिक न्याय न्याय निर्णय, ये थोड़ा सा अजीब सा होता है, एडमिनिस्ट्रेशन एजुडिकेशन होता है। इसके अंदर क्या होता है, सिविल सर्वेंट के पास क्वासी जुडिशियल पावर्स होती हैं, यानी कि अर्ध पावर, यानी आधी, अर्ध आप इसको मतलब समझेंगे ना, आधी न्यायिक पावर होती है, आधी यानी न्यायिक, यानी उनको जुडिशियल पावर दी जाती है यहाँ पर। वो नागरिकों के अधिकारों और दायित्वों से संबंधित मामलों को सुलझाने के लिए जिम्मेदार होते हैं। अभी आपने देखा होगा, कभी सुना भी होगा कि कुछ लोग जो हैं वो इकट्ठा होकर एक IAS officer के पास गए, उनको अपनी प्रॉब्लम्स बताई, उन दो गुटों में समझ लो कोई भी लड़ाई होती तो IAS officer वहाँ बैठ के उन गुटों को समझा सुलझाने का भी काम करता है। ऐसा क्यों होता है कि कई कई बार होता है कि भाई वो एक ऐसा मामला होता है जिनको तुरंत सुलझाने की जरूरत होती है, वो कोर्ट में नहीं जाएंगे तुरंत, तो उनको उस समय के वो, उस सिचुएशन को देखते हुए उसी समय एक निवारण की जरूरत होती है, सॉल्यूशन की जरूरत होती है, तो वो IAS officer वहाँ चीज़ प्रोवाइड करता है जो एक उनके पास पावर होती है, क्वासी जुडिशियल पावर उनको दी हुई होती है। तो ये हो गया यहाँ पर। तो इसके लिए क्या होता है कि देखिए ये सार्वजनिक हित में विशेष रूप से कमजोर समूह या तकनीकी मुद्दों के लिए तुरंत निष्पक्ष निर्णय सुनिश्चित करता है तथा समय पर विवाद समाधान की सुविधा प्रदान करता है। तो इसलिए Civil Servants की जरूरत होती है इस डेमोक्रेसी के अंदर। स्थिरता और निरंतरता, ये एक काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए सिविल सर्वेंट क्या होते हैं, सरकारें तो आती जाती रहती हैं, पाँच साल बाद कोई और सरकार आई, बीजेपी आई, फिर कांग्रेस आई, फिर बीजेपी आई, ऐसे, या फिर कोई रीजनल पार्टी आ गई वहाँ पर, तो सरकारें बदलती रहती हैं। जब सरकारें बदलती रहती हैं लेकिन जो नीतियां हैं उनको सही ढंग से चलना वो कौन सही करता है, वो सिविल सर्वेंट ही करते हैं। राष्ट्रीय आदर्शों के संरक्षण, देखिए सिविल सर्वेंट जो होते हैं वो राष्ट्र के आदर्शों, मूल्यों और विश्वासों के संरक्षण के रूप में कार्य करते हैं, यानी इनका काम होता है इनकी रक्षा करना, इनको बनाए रखना, लोगों के अंदर विश्वास देना। वे राष्ट्र के सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक ताने बाने की सुरक्षा में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। तो ये इनका इंपॉर्टेंट रोल होता है सिविल सर्वेंट का। तो हमने देखी कमियां, हमने देखे ऑल इंडिया सर्विस रूल, हमने देखा इनका इंपॉर्टेंस। अब आते हैं कि भाई एक आर्टिकल 311 आता है जिसको आपको समझना है, कुछ एक इसके क्लोज है, आर्टिकल 311 ही है, 311 ही है, इसके कुछ क्लोज हैं जिनको आपको समझना है। देखिए आर्टिकल 311 का क्लोज कहता है कि ऑल इंडिया सर्विस यानी अनुसार अखिल भारतीय सेवा या राज्य सरकार के किसी भी कर्मचारी को अपने अधीन अधीनस्थ यानी सबऑर्डिनेट अधिकारी द्वारा बर्खास्त या हटाया नहीं जा सकता। ये 311 का क्लोज वन बोलता है। वहीं क्लोज टू कहता है कि भाई किसी सिविल सर्वेंट के, भाई किसी सिविल सर्वेंट है, सिविल सर्वेंट हो गया तो उसके खिलाफ कोई काम मतलब जांच चल रही है, जांच चल रही है तो इस सिविल सर्वेंट को भी पूरा मौका दिया गया है कि आपके खिलाफ ये जांच चल रही है तो आप अपने आप के बचाव में कुछ कहना चाहते हैं, आपको भी वो अवसर दिया जा रहा है कि आपके खिलाफ जो आरोप हैं वो झूठे हैं, सच हैं, वो आप खुद मतलब आप, आपके पास वो टाइम है, आपको वो मौका दिया जा रहा है, अवसर दिया जा रहा है। तो ये सब चीज़ें होने के बाद ये मौका दिया जाता है, फिर उनके बाद उनके ऊपर वो कार्रवाई की जाती है कि हाँ भाई इनके रैंक में कमी कर देना या इनके ऊपर कोई अलग कोई पनिशमेंट है वो बनाना, तो वो सब चीज़ें कब होती हैं? वो तब होंगी जब भाई इनके खिलाफ कोई भी आरोप हुआ, इनको भी पूरा मौका दिया गया सिविल सर्वेंट को। तो ये किसमें आता है? आर्टिकल 311 के क्लोज 2 में आता है। लेकिन क्लोज 2 में कुछ और चीज़ें भी हैं कि भाई कहाँ पर जो है बर्खास्त या हटाने के रैंक में भाई किसी को हटाया भी जा सकता है, किसी के रैंक में भी कमी की जा सकती है, वो 311 के क्लोज 2 में बोला गया है, लेकिन वो जांच पूरी होने के बाद। लेकिन अगर कहीं ऐसा चीज़ आती है कि वहाँ तो जांच हो ही नहीं सकती, भाई हर चीज़ क्या जांच होगी क्या? नहीं, कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जहाँ पर जांच की जरूरत नहीं पड़ती। जैसे क्रिमिनल कन्विक्शन होता है, भाई क्रिमिनल कन्विक्शन है जहाँ पर इस आधार पर IAS ऑफिसर को रिमूव किया जा सकता है कि भाई यहाँ पर क्रिमिनल कन्विक्शन हुआ है। ये क्लोज 2 का सब क्लोज ए कहता है, ध्यान रखना, क्लोज 2 का सब क्लोज ए कहता है कि भाई आपराधिक दोष सिद्धि के कारण क्या होता है, वहां पर उनकी जांच नहीं की जाएगी, फिर वहां जांच कमेटी नहीं बिठाई जाएगी, भाई उनको वहां पर रिमूव कर दिया जाएगा। फिर आता है व्यवहारिक असंभवता, प्रैक्टिकल इम्पॉसिबिलिटी, भाई जहां पर अथॉरिटी को ये सेटिस्फाई हो जाए कि यहाँ पर जो है वो प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है इंक्वायरी करना, तो वो चीज़ आती है वहां पर वो इंक्वायरी नहीं करेंगे। फिर राष्ट्रीय सुरक्षा, जहां राष्ट्रपति या राज्यपाल जैसा भी मामला हो संतुष्ट हो, सेटिस्फाई हो जाए कि राज्य की सुरक्षा के हित में ऐसी जांच करना उचित नहीं है। कुछ ऐसे मामले होते हैं कि भाई हम इसमें जांच करेंगे तो वो सही नहीं है, लोगों के सामने क्या एक संदेश जाएगा, तो उसको लेकर वहां पर बोला गया कि वहां पर भी सुरक्षा, सुरक्षा क्या, वहां पर भी जांच की जरूरत नहीं होती। अब आगे की राह क्या हो सकती है? देखिए जैसे मैंने आप लोगों को बताया सटीक सोशल मीडिया दिशा निर्देश, भाई सोशल मीडिया का यूज़ कर रहे हैं, डेफिनेटली हर एक इंसान चाहता है सोशल मीडिया पे अपने आप को लाना, वो लाते में कोई बात नहीं, लाना चाहे, लेकिन उस सोशल मीडिया का कैसे यूज़ किया जाए उसके लिए गाइडलाइंस बनानी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे मैंने कहा किसी ऑफिसर ने किसी इंसान को पकड़ लिया, उसकी चलान काट रहा है, चलान काटने आपने देखा है उसका फेस जो है वो रिवील कर दिया लोगों के सामने, तो उसकी इमेज पे क्या असर पड़ा ये वो नहीं सोचेंगे, लेकिन अपने आप को वहां दिखाने के लिए कि हाँ यार देखो मैं कितना अच्छा से काम कर रहा हूं, वो दिखावा है एक तरीके से, वो काम नहीं है, वो दिखावा है, वो लोगों को एक तरीके से मेंटली भी प्रेशर करने वाली बात है, परेशान करने वाली बात आ गई ना। तो मैंने ऐसी काफ़ी सारी वीडियोस यूट्यूब पे, इंस्टाग्राम पे मैंने देखी है, भाई आएंगे चलेंगे, पीछे बैकग्राउंड में सॉन्ग चल रहा है, जैसे यही राजा हो गए। मैंने कहा ना कुछ टीचर्स ऐसे हैं जो स्टूडेंट को ऐसे बताते हैं कि देखिए सी जो I A S I P S officer हो तो वो तो राजा है, वो नौकर नहीं है, वो राजा है। तो उनका बताना, फिर उस बच्चे के मन में जाना, फिर जब वो IAS ips बनता है तो वो उसी विचारधारा के साथ आगे बढ़ता है। तो ये चीज़ें जरूरी हैं बतानी। सोशल मीडिया के दिशा निर्देश वहाँ पर बहुत ज़्यादा जरूरी है कि यहाँ गाइडलाइंस लगाए जाएँ, डिफाइन किया जाए कि हाँ इस बाउंड्री से बाहर नहीं जाना है, कैसे इन चीज़ों का यूज़ किया जाए। फिर यहाँ पर जो एक मैंने बोला ना आचरण, इसको डिफाइन करने की बहुत ज़्यादा जरूरी है भाई। अनुचित आचरण आप किसको कह रहे हो ये स्पष्ट करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। फिर जिम्मेदार गुमनामी, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए जनता की सेवा करते समय एक तो न्यूट्रल होना बहुत ज़्यादा जरूरी है, एक निष्पक्ष होना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है।
विशेष रूप से जहां सोशल मीडिया का युग आ गया, सोशल मीडिया का युग आ गया, भाई कोई आईपीएस ऑफिसर, कोई IAS officer काम कर रहा है अपना, बहुत अच्छे से काम कर रहे हैं, लेकिन वहां पर उसके, ये देखिए बहुत एक अच्छी लाइन बोली गई है, सोशल मीडिया के युग में जहां विवेक से अधिक दृश्यता को प्राथमिकता दी जाती है, यानी कि हमने जो देखा वो सच मान लिया, हमने उसके पीछे सच्चाई जानने की कोशिश नहीं की, क्योंकि मी-, सोशल मीडिया के अंदर कोई भी वीडियो जो होती है वो फटदनी वायरल होती है, भाई अरे IAS officer ने ये कर दिया, IPS Officer ने ये कर दिया, एक्चुअल में उसका काम कुछ और कर रहा था, लेकिन वीडियो में उसका दिखने का नजरिया अलग चला गया लोगों को। तो यहाँ पर बोला गया है कि सोशल एक उनको बहुत निष्पक्ष होकर काम करने की जरूरत है। ये बताया गया है कि IAS officer कैसे अपने काम में और अच्छे से किए जा कर सकते हैं कि भाई लोगों के सामने उनकी इमेज खराब ना हो। तो विवेक से अधिक यहाँ पर जो एक प्रायोरिटी दी जा रही है देखने को, दृश्यता को, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है या ध्यान रखने की। क्लियर? इसके अलावा सोशल मीडिया विवेकपूर्ण उपयोग, जैसे मैंने कहा कि सोशल मीडिया का एक बहुत अच्छे से उपयोग करने आना चाहिए। युवा अधिकारियों को यह सलाह दी जानी चाहिए कि भाई आप इस देश के निर्माण में भागीदारी हो रहे हैं, देश की मतलब कि प्रगति में भागीदारी यहाँ पर करेंगे, तो आपको सोशल मीडिया के माध्यम से इन चीज़ों का बहुत अच्छे से यूज़ करना है। आप लोगों को अवेयर करवाइए रूल्स के प्रति, आप लोगों को अवेयर करवाइए जो गवर्नमेंट ने पॉलिसी निकाली है उनके लिए, ना कि आप अपनी प्रशंसा में या फिर आप किसी एक पार्टी को या फिर अपने आप को फेम में लाने के लिए वहां से वो चीज़ें कर रहे हैं। उन चीज़ों से बचना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्लियर हुआ? तो आज का ये टॉपिक था, उम्मीद करता हूँ कि आपको ये समझ में आ गया होगा कि IAS, IPS, Indian forest service जो होती है इनके लिए क्या-क्या रूल्स होते हैं, इनमें क्या कमियां हैं, क्या किया जाना चाहिए, क्यों इंपॉर्टेंट्स होते हैं ये डेमोक्रेसी के लिए। ये सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को अच्छे से डिस्कस कर दी हैं। वीडियो में फिर से बता देता हूँ, पीडीएफ के लिए, इस वीडियो की अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, उस पर आप क्लिक करेंगे तो एक टेलीग्राम चैनल पर जाएंगे जहां पर आपको इस वीडियो की पीडीएफ मिल जाएगी। वहां से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं, आप जो आप आसानी से पढ़ सकते हैं, जो भी कंटेंट आपके सामने दिया गया है बायलैंग्वेज के अंदर है, हिंदी इंग्लिश दोनों में आपको मिलेगा। तो आज के लिए बस इतना ही था। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, कोई भी आपके डाउट है कमेंट सेक्शन ओपन रहता है, आप कमेंट कर सकते हैं, आपके कोई भी डाउट है हमको डेफिनेटली उनका रिप्लाई मिलेगा। आपको बहुत ज़्यादा वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बस यही आपसे उम्मीद करता हूँ, कौन से रुपये मांग रहा हूँ। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.